गाइस यार आप लोग का जो गेम प्ले है वे गाइस एक अलग लेवल का गेम प्ले है यार, लेकिन गाइस आप लोग उसे दिखा नहीं पाते। कि गाइस देखो आपके पास यार बेस्ट कस्टम एचयूडी नहीं है, जिसकी वजह से गाइस यार आप लोग की फास्ट मूवमेंट नहीं हो पाती। एंड गाइस अगर आप किसी बंदे को हेड पे एम लेते हो एंड गाइस हेड मारते भी हो, तब भी गाइस आपका गोली रिकॉयल कर जाता है। गाइस आपके पास एक अच्छी गाइस जो कस्टम एचयूडी वे नहीं है। एंड गाइस इसकी वजह से गाइस आप लोग ना डेजर्ट ईगल से हेडशॉट मार पाते हो, ना guys M one eight eight seven से, ना ही गाइस वुडपेकर जैसी गन से मार पाते हो। तो गाइस इसकी वजह से आप लोग को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। लेकिन गाइस आज की वीडियो के अंदर गाइस आप लोग के सारे प्रॉब्लम दूर कर दूंगा। आप लोग गाइस टॉप फाइव ऐसी गाइस बेस्ट कस्टम एचयूडी देने वाला हूं, जिसके बाद गाइस जो आप लोग गेम प्ले हुए गाइस एक अलग लेवल पे चला जाएगा। एंड गाइस आप लोग की मूवमेंट स्पीड तो समझो भाई राई स्टार से भी ज़्यादा हो जाएगी। तो प्लीज सर आज वीडियो को आप लोग सोच लेके एंड तक जरूर वॉच करिएगा। एंड गाइस अगर आप लोग चैनल पे नए हो, पहली बार है, तो प्लीज सर चैनल को सब्सक्राइब करके एंड गाइस जो बाजू में बेल नोटिफिकेशन आता है उसको भी ऑल पे सेट कर लीजिएगा। तो गाइस यार इस लिस्ट में गाइस हमने जिस प्लेयर गाइस टॉप फाइव नंबर पे रखा है वे गाइस एक बहुत खतरनाक लेजेंड है गाइस हमारे फ्री फायर का। एंड गाइस बता दूं एक ये ई स्पोर्ट प्लेयर है गाइस, आप लोग इनको जानते हो गाइस किलर एफएफ को। एंड गाइस बैकग्राउंड में आप लोग इनका गेम प्ले देख सकते हो भाई, एक अलग लेवल का इनका गेम प्ले है। एंड गाइस आप लोग तो गाइस इनको ड्रैग शॉट का बाप भी बोला जाता है गाइस, बहुत लोग इनको ड्रैग शॉट का बाप भी बोलते हैं कि वैसे एक अलग लेवल के ड्रैग शॉट देते हैं बंदे को। गाइस आप लोग बैकग्राउंड में तो इनका गेम प्ले देख ही पा रहे होगे, एग्जाम्पल देने की आप लोग को जरूरत है ही नहीं भाई। देखो मतलब यार बंदा थोड़ा सा भी पीक देता है तो भाई ये तुरंत रेड नंबर उसको दे देते हैं। एंड गाइस अभी देखो यार भाई जो इनका गेम प्ले वो एक अलग लेवल का है। एंड गाइस आप लोग इनकी जो कस्टम एचयूडी है इस पे गाइस आप लोग को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी गाइस आप लोग इनके जैसा अपना गेम प्ले कर पाओगे। आप लोग को पता है भाई कोई भी काम करना पड़ेगा तो पहले उसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इसलिए गाइस आप लोग इनकी जो कस्टम एचयूडी है उस पर गाइस कम से कम आप लोग को एक या फिर गाइस दो वीक प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब गाइस आपके इनका गेम प्ले मतलब गाइस आपका गेम प्ले इनके जैसा हो पाएगा। And guys I hope guys आप लोग गेम प्ले इनके जैसा हो जाए एंड गाइस आप लोग भी इनके जैसे हेडशॉट लगा पाओ, ठीक है। तो गाइस जो इनकी कस्टम एचयूडी हुए गाइस अभी आप लोग यहाँ पे स्क्रीन के पे वो देख सकते हो। एंड गाइस आप लोग इनकी कस्टम एचयूडी चाहो तो गाइस यूज कर सकते हो गाइस, तभी मैंने आप लोग को दी है। एंड गाइस अब बात करें जो गाइस हमारा दूसरा प्लेयर है, तो गाइस दूसरा प्लेयर जो है मतलब गाइस टॉप फोर नंबर पे हमने गाइस जिस प्लेयर को रखा है उस प्लेयर का नाम है guys mister Jai YT. And guys आप लोग इनको जानते हो गाइस इन्होंने यार राई स्टार को भी हरा रखा है, हुए भी गाइस एक बार दो बार नहीं गाइस तीन बार इन्होंने गाइस राई स्टार को गाइस वर्सेस में हरा रखा है। एंड गाइस ये भी गाइस किलर एफएफ की तरह गाइस इंडिया से बिलोंग करते हैं। एंड गाइस जो इनका गेम प्ले है वे एक गाइस अलग लेवल का गेम प्ले है। एंड गाइस जो इनकी कस्टम एचयूडी वे गाइस मैं आप लोगों को दे देता हूं। तो गाइस देखो देखो मिस्टर जे वाईटी की जो गाइस कस्टम एचयूडी वे गाइस अभी आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। एंड गाइस आप लोग इनकी कस्टम एचयूडी पे गेम प्ले कर सकते हो। समझ रहे हो भाई ये प्लेयर कितना ज्यादा खतरनाक खेलता होगा जिसने भाई राई स्टार को हरा रखा है। एंड गाइस आज से बहुत दिन पहले गाइस इन्होंने राई स्टार को हरा रखा था।
वो भी गाइस बहुत अधिक अच्छे स्कोर के साथ। And guys I hope guys जो इनकी कस्टम एचयूडी है वो भी गाइस आप लोग को पसंद आएगी। एंड गाइस ये भी एक ई स्पोर्ट प्लेयर है। एंड गाइस जो इनका गेम प्ले तो वे गाइस आप लोग बैकग्राउंड में देख ही सकते हो। तो गाइस यार इस लिस्ट में गाइस जो प्लेयर हमारे तीसरे नंबर पे है तो गाइस उस प्लेयर का नाम है guys TSG legend. And guys आप लोग इन प्लेयर को जानते हो गाइस ये भी गाइस एक ई स्पोर्ट प्लेयर है हमारे इंडियन सर्वर से। एंड गाइस जो इनका गेम प्ले इनकी एचयूडी पे गाइस एक बहुत अधिक अच्छा गेम प्ले है। एंड गाइस ये एक बहुत एक्यूरेट गाइस रेड नंबर देते हैं। एंड गाइस आप लोग को पता है भाई टूर्नामेंट में गाइस अच्छे से अच्छे प्लेयर आते हैं जो गाइस बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, वही गाइस टूर्नामेंट खेलते हैं। एंड गाइस आप लोग बताइए free fire India official and guys बड़े बड़े टूर्नामेंट भी खेलते हैं। एंड गाइस इनका जो गेम प्ले हुए गाइस बहुत अधिक अलग लेवल है। एंड गाइस अभी आप लोग बैकग्राउंड में इनका गेम प्ले देख सकते हो भाई, ये भी guys M one eight eight seven and guys woodpecker से बहुत अधिक अच्छे अच्छे शॉट्स लगाते हैं। एंड गाइस जो इनके शॉट है वे गाइस आप लोग देख ही सकते हो। एंड गाइस जो इनके मतलब एचयूडी हुए गाइस बहुत एंड गाइस आप लोग जब गाइस आप लोग इनकी एचयूडी अपने फोन में यूज करो तो गाइस आप लोग को इनकी एचयूडी पे गाइस कुछ दिन प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी गाइस आप लोग इनकी एचयूडी पे गाइस एक बहुत अधिक अच्छा गेम प्ले कर पाओगे। एंड गाइस आप लोग अभी बैकग्राउंड में गाइस इनकी एचयूडी देख सकते हो। एंड गाइस आप लोग इनकी एचयूडी गाइस फटाफट से यूज कर लो। एंड गाइस इनके एचयूडी पे आप लोग गेम प्ले करो। एंड गाइस इनके एचयूडी में एक खास बात है भाई, आप लोग को मूवमेंट बहुत अधिक अच्छी मिलेगी क्योंकि इस एचयूडी पे ये गाइस मूवमेंट बहुत ज़्यादा तगड़ी करते हैं। एंड गाइस रेड नंबर तो बहुत अधिक अच्छे अच्छे शॉट देते बंदों को। आप लोग बैकग्राउंड में गेम प्ले देख ही सकते हो गाइस मैं क्या बोलूं। And guys I hope guys आप लोग को जो गाइस इनकी एचयूडी भी पसंद आई होगी। तो गाइस यार इस लिस्ट में हमने गाइस जिस प्लेयर को गाइस दूसरे नंबर पे रखा है उस प्लेयर का नाम है guys invoke FF. And guys भाई ये कैसा नाम है इन्वोक एफएफ, गाइस सुन के थोड़ी हंसी आ रही है, लेकिन गाइस इनके नाम पे मत जाओ, इनके काम पे जाओ गाइस। इनका काम गाइस बहुत अधिक अच्छा है, आप लोग देख सकते हो गाइस इनका बैकग्राउंड में कितना तगड़ा गेम प्ले चल रहा है। एंड गाइस आप लोग तो गाइस ये अपने एचयूडी के ऊपर गाइस एक बहुत अलग लेवल का गेम प्ले करते हैं। And guys I hope guys आप लोग को इनकी कस्टम एचयूडी पसंद आएगी। तो गाइस अभी आप लोग अपने स्क्रीन के ऊपर इनकी कस्टम एचयूडी देख सकते हो। एंड गाइस चाहो तो आप लोग इनकी कस्टम एचयूडी पे गेम प्ले कर सकते हो। एंड गाइस कुछ दिन प्रैक्टिस करो तो गाइस इनकी जैसी मूवमेंट स्पीड एंड गाइस इनके जैसा ड्रैग शॉट आप भी मार पाओगे। तो गाइस I hope guys इनकी एचयूडी भी आप लोग को पसंद आई होगी।
तो गाइस यार जो हमारी अगली एचयूडी होने वाली है वे गाइस हमारे बीस्टोन ब्रो की होने वाली है। एंड इस बैकग्राउंड में आप लोग गाइस बीस्टोन ब्रो का गेम प्ले देख ही सकते हो। एंड गाइस बात करिए किस सर्वर से बिलोंग करते हैं तो ये गाइस शायद हमारे इंडोनेशियन सर्वर से बिलोंग करते हैं। एंड गाइस इनका गेम प्ले आप लोग देख ही सकते हो भाई, हैंड कैम गेम प्ले भी है इनका, आप लोग को मैं बैकग्राउंड में दिखा रहा हूँ। एंड गाइस बात करें इनकी speed and guys one tap की वजह से गाइस ये जाने जाते हैं अपने गेम प्ले की वजह से गाइस बहुत ज़्यादा फेमस है। And guys I hope guys आप लोग की इनकी एचयूडी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो गाइस इनकी एचयूडी अभी आप लोग अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। चाहो तो गाइस आप लोग इनकी एचयूडी अप्लाई करके गाइस प्रैक्टिस करोगे तो गाइस आप लोग इनकी एचयूडी के हिसाब से इनके जैसा गेम प्ले कर पाओगे। And guys I hope guys आप लोग को यह वीडियो पसंद आया होगा। एंड गाइस वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। एंड गाइस इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, इंस्टाग्राम का लिंक है गाइस डिस्क्रिप्शन में आप लोग को मिल जाएगा। तो मिलेंगे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye and guys take care.